अब तक फरीदावाद में कॉशल गैंग के कॉल से लोग डर रहे थे लेकिन अफरीदावाद की पुलिस भी धमके भरे कॉल देने लगी है बल्लवगर चावला कलोनी पुलिस चौंकी में तैनात एस स्ट्री राम के एक ओडियो वाइरल हो रही है जो एक धाबे वाली से सो नमबर वाला माल मांग रही है साहाब को साही पनीर और कड़ाई पनीर खाना है वो भी मुफ्त में अगर बिल मांगा तो रात के बारा बज़े गस पर आकर देख लेने की धमकी भी दे रहे है इस बारे में धाबे माली का कहना है कि पिछले कई माहिनों से पुलिस कर्मियों ने फ्री में खाना खाखा कर उन्हें परिशान किया हुआ है और यहाँ पर जहां मैं हूँ यह जनता मेडिकल स्टोर है उसके साथ में जनता फूड एक्सप्रेस है और यहाँ पर तीन चौक ही लगती है तीनों चौक बीच में यह पर है यह और रात को यह पुलिस वाले आके परिशान करते हैं हमें फ्री में खाना चाहिए इनको यह बगत सिंग चौकी है चावला कुलोनी की और सेक्टर तीन की है और यह आठ सेक्टर है ठीक है रात कोई आते हैं और इनको फ्री में खाना चीए और रात में तो दिन में भी इनको फ्री में चीए और दिन में 4-5 बश करके आ जाते हैं ये लोग और अपना कह गते है खल तो यहां पर मुर्लीधर नाम का है कोई पुलिस वाला वो और सिर्राम इन्हों ने फोन करके भी घंपा आ है यकल झेल जै कैघnal इन्हों ने ऐडर दो लेकर लादकी नैसे हें पनी, खें, दोन क्ट होना का 봐 Самस्ot供ार, चर्वी इनोंने order किया उकल मैंने मना किया हिनको कि पहथाया का त group का टाम में अफ़र्ड बढ़ानि कर सकता और पूरी दिन प्रस्तोप सेल में अजयत में रात में फ्रदे ऑसनों टोज़ार कर रहा हूं खेर कर देनी बारा में स्टाफ होगी और यह मतलब इस तरह कि यह परिशान कर रहे हैं डेली का 700-800 का भी बन जाता है कल आके कल मैंने मना कर दिया तो रात को साड़े दस बजे आगे गाड़ी से गाड़ी में स्टाफ को बुला लिया इनोंने बुला के इनोंने बोला कि ग्यारा ब अब जे आकर दोबारा बोला कि तुझे समझ नहीं अभी तक मैंने क्या बोला तुझे गरं तवे बठा दूंगा सर पर रख दूंगा तेरे तवा इस तरह के वाड़ी सी उसके इनों है फ्री में नहीं नहीं दिया इसलिए बोला है उसके बाद फिर भानेवाजी की लोयन मॉटर है और यह वो इस तरह के करने लगे बाकि असली बात तो यह है कि इनको कल मैंने मना किया तो भी इस तरह की किया है डेली यहां पर मडर हत्या लूट हो रही है और चौकी थाड़ों में आज एक वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें जो स्थानिये एक पुलिस कि अगर आपने खाना फिरी नहीं बिजवाया तो आपको तई पर बिठा दिये जाएगा इस तरह के लोगों को अगर विकास परुज कहा जाएगा तो मैं तो ऐसे लोगों को विनास परुज कहूंगा जिन्हों ने इस बल्लवड का बेड़ा कर दिया